इसकी मेकिंग और इसके वर्किंग की तो देखिए इसके मेनली दो पार्ट होते हैं, एक होता है स्टेटर जिसको स्टेशनरी पार्ट कहते हैं और एक होता है रोटर जो कि रोटेटिंग पार्ट होता है। बात करें अगर स्टेटर की तो स्टेटर में तीन कॉइल वाइंडिंग्स होती हैं जो कि कुछ इस तरीके से लगाई जाती हैं कि हमारे पास तीन पावर इनपुट बन सके, तीन फ़ेज़ पावर इनपुट बन सके। इन तीन वाइंडिंग्स को एक दूसरे से अलग रखने के लिए हम क्या करते हैं, इन्हें पतले पतले स्टील के स्लॉट से होकर के गुजारते हैं ताकि एक दूसरे से दूर रह सके। और साथ ही इस पूरी कॉइल को हम लोग एक कास्ट आयरन के फ्रेम से कवर कर देते हैं जो कि आपको बाहर कुछ इस तरीके का नजर आता है। अब हमने इन वाइंडिंग्स को इस तरह सेट क्यों किया है, तो देखिए इसके पीछे है high thinking of sir Nikola Tesla. उन्होंने क्या किया है कि तीन वाइंडिंग्स को 120 डिग्री के एंगल पे कुछ इस तरीके से सेट किया है। जब इन तीनों वाइंडिंग से करंट गुजारा जाएगा तो इनके अंदर मैग्नेटिक फील्ड डेवलप होगी, ठीक है। लेकिन अगर इन तीनों वाइंडिंग्स पे अलग अलग टाइम पे करंट गुजारा जाए तब क्या होगा, तब इसके अंदर रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड यानी कि आर एम एफ क्रिएट होगा। कैसे, ये देखिए एक इंस्टेंट टाइम के ऊपर मैंने एक कॉइल के अंदर करंट भेजा है, फिर थोड़ा सा टाइम लेकर के दूसरी में भेजा है और फिर थोड़ा सा टाइम लेकर के तीसरी में भेजा है, कुछ इस तरीके से निकल के आती है। तो तीनों के अंदर करंट का टाइम डिफरेंस होने की वजह से अलग अलग टाइम पे मैग्नेटिक फील्ड जनरेट हो रही है और उसकी वजह से मैग्नेटिक फील्ड एक तरीके से रोटेट हो।